तो फिल्म की शुरुवात में हमें फ्यूजर यानी आने वाला वक्त दिखाया जाता है इंसान जैसा दिखने वाला यी बहुत ही अच्छा रूप है जिनने जेसी इंसान के नाम से जाना जाता है जो सब एक चेवर में सो रही थी स्पेस तक आने के लिए यहाने का उनका मिशन था कि वो लोग एक स्पेशिप जिसका नम एट्रोमिटोस है उसे ढूंडे जो इस सयारे पर बीज़ा था मगर अब उसका कुछ पता नहीं है कि वो कहा है उसके अंदर कोई गरबड़ी भी हो गई थी क्योंकि उस स्पेशिप में ही वो चीज है जिसी जमीन पर लिजा कर सब कुछ चीए कर सकते हैं और फिर बहुत जल्द इन्हें वो स्पेशिप इन्हें एट्रोमिटोस मेल पर जाता है मगर वो दीखती है कि इसमें तो एक काफी बड़ा चीट बना हुआ है उसकी हालत से लग रहा है कि वो जल्द और पर तोट जाएगा इसलिए ये लोग एट्रोमिटोस कोपने स्पेशिप के साथ जोरने के लिए सारी एनर्जी लगा देते हैं जिससे आखिरकार दोनों स्पेशिप अच्छे से जुट जाते हैं एक साथ इस बात की कुशि में एक दूसरे से ताली मारने लगती है तो उनका सीनियर उन्हें गुस्सा होता है और ऐसा करने से मना करता है क्योंकि ऐसा करने से उनकी जेसी सिस्टम में खराब ही हो सकती है इसके बाद वो लोग जिसी कम्पनी की मैनेजर से राब्ता करती है और बताती है कि हमें एट्रोमेटोस मिल गया है और अब हम उसका कम्पीटर भी चला पा रहे हैं लेकिन हाँ अब से पहले इस कम्पीटर को तेन माँ पहले चलाया गया था जिसके बाद तो वहां से कोई खबर नहीं आई ना ही कोई वहां से जवाब दे रहा है तो इस वज़े से हमारा माना है कि एट्रोमिटोस के सारे लोग मारे गए हैं जिस पर मैनेजर कहता है कि अगर तुम एट्रोमिटोस को बचाने के लिए अगर कोई मिशन करना चाहते हो तो अपना वक्त ही बरबाद कर रहे हो तुम बस ऐसा करो एट्रोमिटोस पर रखा सारा जरूरी समान ले लो और बस वापिस अपने स्पेशिप में आ जाओ और जो सम पर एट्रोमिटोस की सारे जानकारी निकाल रही होती है एक वीडियो में एट्रोमिटोस का कैप्टन कहेता है शुकर है आखिरकार के रुकाफटों की बाद हम यहां से निकल रहे हैं मगर फिर दूसरी वीडियो में कैप्टन कहेती है कि हर गुजरते घंटे के साथ यहां क पी तक उसका तरफासा बर्ण था जिसे जैसे उनको डॉक्टर साथी खोलता है ये सब अपने उपनी गंज लेकर एट्रोमिटोस की अंदर आ जाते हैं अंदर आते हैं उन्हें दिवारों पर कुछ अजीब तरह की तस्वीरें दिखाए दीती हैं साथे गाना भी वहाँ इतन से ही तबाह कर दीते हैं पिर इस पूरी जुगा की जार्च करने के लिए वह अलग-अलग हिसों में चले जाते हैं डॉक्टर देखता है कि स्पेशिप का ब्लैक बॉक्स यहां से सबर्डेस्टी निकाल दिया गया है ब्लैक बॉक्स यहनी एक ऐसा बॉक्स जिसमें किसी भ सनाया चिया तकि वह यहां एटरूमिटोस पर आने वली लोगों की मदद कर सकीए वह फिर इनसी बात करती है कि एक इनसान अभी भी एटरूमिटोस पर जिंदा आी जिसका नाम ट्रैविस है और पर दुटने पर आरिस को ट्रैविस मील बि weaponि जाता है मगर उसकी आहलत काफ युद्ध दोड़ने पर भी वो से यहां मिलता ही नहीं. अभी सारे लोग एक जगह पर एकट्टा होते हैं। सब कहते हैं कि हमने हर एक जगह पर वो खेमिकल बॉक्स दोड़ा लेकिन हमें वो कहें पर भी नहीं मिला। मगर उसकी दिमाग में काफी गड़बड़ियां चल रही हैं। हो सकता है किसी बड़े हाथसे की वज़र से उसके साथ ऐसा हुआ हो। अब इनका कमांडर ट्रेविस से बात करने की कोशिश करता है। मगर वो उसे कोई जवाब नहीं देता। तो इसलिए वो ट्रेविस की जवेंदारे आरिस को देता है। क्योंकि वो दिमाग की काफी अच्छी डॉक्टर है। अब सारे जनकारे हासल करने के लिए वो रोबर भी इनकी कोई मदद नहीं कर सकती। क्योंकि एड्रोमेटोस की तरह उसकी भी सारी यादे मिटा दिये हैं। इसलिए अपने इस वक्त का अच्छी से इस्तामाल करो और केमिकल बॉक्स को ढूरने में लग जाओ। अब आरिस ट्रेविस के पाल जाकर उसे दोस्ती करने की कोशिश करती है और पूछती है कि जो लोग एड्रोमेटोस पर आए थी उनकी बीच की तालुक दोस्ती कैसी थी। क्योंकि स्पेस में काफे दिन तक रहना इन चीसों पर असर डाल सकता है। अब आरिस कमांडर और सीनिर के पाल जाकर उन्हें बताती है कि मैंने जितने भी सवाल ट्रेविस से किये उसने मुझे किसी भी बात का जवाब नहीं दिया। मगर जैसी मैंने इस रोबोट लड़की का नम लिया तो उसके चीरे पर अजीब से बदलाव आने लगी। और इनसानों में ये बात हैरानी वाली नहीं है कि वो किसी रोबोट को पसंद करनी लगी। खास करके तब जब वो रोबोट इनसान जैसे ही दिखती हो और जैसा कि हम जानते हैं कि ट्रेविस एक इंजिनियर है तो हो सकता है कि उसने इस रोबोट लड़की में बदलाव कर दिये हूँ अपने मताबिक जिसे वो चाहता है जिस पर सीनियर कहते हैं कि मैं अब इस रोबोट की जानच करना जाता हूँ और पता लगवाना चाहता हूँ कि आखिर ट्रेविस और इस रोबोट के बीच में क्या है और ट्रेविस ने अगर इसके साथ किया है तो क्या किया जिस पर कमांडर फैसला करती है कि अब सी में थोड़ी थोड़ी दिर के लिए रोबर्ट लड़की को ट्रैविस की पास बेजूँगा क्योंकि ऐसा करके वो लोग सारी बात पता लगवा सकती है जिसमें वो इस रोबर्ट लड़की को चारी की तरह इस्तमाल करेंगी अब कुछ दिर के बाद पोरे स्पेशिप की बिजली चली जाती है और इन्हें पता चलता है कि ट्रैविस तो यहां से बाब गया है और शायद वो अपने साथ एक गन भी ली गया है क्योंकि वहां पे रखी गन गाइब थी अब गन लेकर आईरिस ट्रैविस को डूरने जाती है वो उसे मिल तो जाता है मगर वो देखती है कि ट्रैविस ने मुझपर ही गन तानी होई है इसलिए वो प्यार प्यार से ट्रैविस से बात करने के कोशिश करती है वो जैसे उसे काबू करनी वाली होती है कि तब यहां कमांडर आ जाते हैं गरन लेकर वो आखिर ट्रैविस की गर नीचे कर दीता है जिसकी बार ट्रैविस को दुबारा से बंती बना लिया जाता है आर इस कमांडर से कहे थी है कि जब मैं अपना काम कर रही थी तो तुम बीच में क्यों आई तो मैं मुझ पर मेरी काम पर मेरी तरीकी पर शेक है किया कमांडर बोलता है कि तुम ज्यादा अपना दिमाग मत लगाओ और सिर्फ मिशन के मताबिकी काम करो ठीक है ना उदर जब डॉक्टर और उसकी दोस साथ में थी तो डॉक्टर की दोस बड़ी अजीब चीज़ करती है वो अपनी जैकेट उतारते हुए बोलती है कि यहां एसी के बगार कितनी गर्मी है ना अब उसका ऐसा बरताओ देकर डॉक्टर को काफी जीब लगता है क्योंकि वो एक जैसी इंसान है इसलिए उसे ऐसा कुछ मैसूस नहीं होना चाहिए अब कुछ दिर की बाद इनका पूरा सिस्टम टीए को जाता है जहां तबी पर कंपनी की मैनेजर का मैसिज आता है जिसमें वो कहता है कि तुम्हारा सबसे जुरूरी मिशन उस केमिकल बॉक्स को कैसे पिकर कर डून कर लाना है क्योंकि बाकी सारे चीज़ें तो बात की बात है आईरीस एक बार पर दिवार पर बनें पेंटिंग्स और तस्वीरें देखती है और दुबारा से ट्रेविस की पास जाती है वो इस बार उसे उन पेंटिंग्स और तस्वीरों की ही बात करती है जिसके बाद वो रोबोट लड़की को तुबारा सी ट्रेविस की पास पेशती है खुद वो एक दूसी जगब पर आकर एक चूटी सी कैमरा के जरीए उन दोनों को दीख रही थी वो दीखती है कि ट्रेविस रोबोट के कान में मेंडरिन जुबान में कुछ कह रहा है अब आईरिस अपने सीनियर से बात करने जाती है जहां वो कहता है मुझे याद नहीं आ रहा मैं यहां क्यों आया था और ही काफी जीव है क्योंकि मैं जिसे कभी नहीं भूलता अब सीनियर को मेंडरिन जुबान आती थी इसलिए उसके पास आई थी वो फिर सीनियर को ट्रेविस की कहीं बात सुनाती है मगर क्योंकि ट्रेविस काफी हलका बोल रहा था इसलिए फिल्हान तो उसे कुछ भी समझ नहीं आती इसलिए वो कहता है कि अभी तो मैं इसे समझ नहीं पा रहा ट्रेविस ने तुम्हारी कान में क्या कहा था इसके जवाब में रोबोट कही थी कि उसने कहा था कि हम बेशक एक नहीं हो सकती मगर तुम मेरे दिमाग में हमेशा हो और अब जब ये बात सीनियर को पता चलती है तो वो समझ जाता है कि ये बात गल्द है क्योंकि अब तक रिकॉर्डिंग वो भी सुन चुका था और समझ किया था कि रोबोट किसी वज़े से जोट बोल रही है मगर एक रोबोट ऐसा कैसी कर सकती है क्योंकि रोबोट तो जोट बोलते ही नहीं अभी सब लोग आपस में बात कर रही होती है कि आगर कैसे हम ट्रेविस से अपने सवालों के जवाब हासिल करें सेनियर उसे मार पेट करके जवाब लेने का मश्वरा देता है मगर कमांडर और डॉक्टर ऐसा करने से मना कर दीते हैं क्योंकि वो ऐसा कोई तरीका नहीं अपनाएंगी जिसमें वो ट्रेविस को मारे पीटी अब डॉक्टर की साथ ही बोलती है कि मेरी बातरूम में कोई खराबी हो गई है तो डॉक्टर उसे ठीक करने के लिए चिला जाता है वो जब खराबी ठीक कर दीता है तो उसकी दोस्त से गले से लगा लेती है और अपने साथ रुकने का बोलती है उदर आरेस अभी भी ट्रेविस पर नज़र रखी हुए थी और इस पर ट्रेविस बोलता भी है मगर रिशियन सुबान ने अब इससे पेले कि उसकी बोली हुई बात को कंपुर्टर समझ पाता एट्रोमेटोस हिलने लगता है जिहां तभी उन्हें पता चलता है कि एक जगा का दिर्वाज़ा कूला हुआ है इसलिए इनके स्पेशिप में बाहर की सारी हावा आ रही है कमांडर देखता है कि डॉक्टर अपनी दोस्त की कमरी से बाहर आ रहा है मगर फिल्थाल के लिए वो इस बात को नजर अन्दास करके आने वाली मुसिबत पर दिहान दीता है उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही होती तिये दिर्वाज़ा किस निकोला और वो भी समान वाले कमरे का हुआ क्योंकि वो तो हमेशे ही कफी मजबूती से बंद रहता है दिर्वाज़ा बंद पर ने डॉक्टर रसी पे इनके बाहर जाता है और रसी को कमांडर ने पकड़ा हुआ था वो दिर्वाज़ा तो बंद कर दीता है मगर डॉक्टर की दोस्त रोनी लगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद मेरा दोस्त मसीबत में है अब कमांडर तो सही सलामत आ जाता है मगर हवा की प्रेशर से डॉक्टर भी होश हो जाता है इसलिए सीनियर उसे चेक करने उसके जाच करने अपनी साथ ली जाता है वो फिर बताता है कि मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है इससे बस थोड़े अराम की जुरूरत है फिर ये अपनी नॉर्मल हालत में आज रहेगा इसकी बात कमांडर डॉक्टर की दोस्त को डांटनी लगता है क्योंकि जब उसका बात्रूम ठीक करने गया था तो इसनी डॉक्टर को गले से लगा लिया था वो कहता है कि तुम्हें ये बात अच्छे से याद रखनी चाहिए कि हम आम इनसान नहीं है बलकि हम जेसी इनसान है जो उस्ती करना करीबाना ये सब हमारे लिए नहीं बना थोड़ा ख्याल रखो तुम आयरिस अब सेनीर से पूछती है कि क्या कोई रॉबरट जूट बोल सकता है जिसपर सेनीर कहती है कि हाँ रॉबरट जूट बोल सकते है अगर उनने किसी बात था जूटा जवब देने के लिए प्रोग्राम किया जाए तो वैसे अपनी मर्दी से वो कोई जोट नहीं बोल सकते और हाँ मैंने उस रोबर्ट लड़की की जांच की थी मगर मुझे तो उसमी से कोई भी ऐसी प्रोग्रामिंग नहीं मिली अब आरिस दुबारा से अपने सिस्टम पर आजाती है ताकि ट्रेविस की रेशिन जुबान में गई हुई बात को समझ सके मगर तब यहां डॉक्टर की दोस्त आजाती है और बताती है कि ट्रेविस ने जो रेशिन जुबान में कहा है ये तो एक किताब में लिखी गई बात है हमें जिन्दा देकर ये ट्रेविस पता नहीं क्या सोच रहा है कुछ समय नहीं आ रही ये सुनकर आरेस फुरुन ट्रेविस के पाज आती है और उसे बिजली का जिटका लगाती है केहती है कि मुझे लगता है तो बिल्कुल ठीक हो बस बिमार होने का ڈ्रामा कर रहे है हो अगकी पार इस बात का जिवाब ट्रेविस फ्रेविस प्रेंच सुब्वान में देता है जो आरेस समझ भी जाती है क्योंकि उसे भी थोड़ी बहुत फ्रेंच सुबान आती थी इस बार उसने दुबारा से किसी किताब का जिकरी किया था डॉक्र के दोस्तने एड्रो मेटोस का वो सिस्टम ठीक कर लिया होता है जिससे वो राप्ता कर सकती थी मगर उसे दुबारा से वो ही वीडियो आ जाती है जो पहले भी आई थी असल में ये सारे पुराने रिकॉर्डिंग से जो हर दो गिंटे की बाद आ रही है कमांडर उसी कहता है कि तुम लगतार जमीन पर मेस्ज़ बेश दी रहो जब तक की कोई जवाब नहीं आ जाता ये देखकर वो रोने लगती है जिस पर कमांडर उसी तुबारा से डांटा है कि तुम क्या कर रही हो जैसे हो कर रही हो अब इसे वक डॉक्टर भी यहां आ जाता है जिसी देख उसकी दोस्त गले से लग जाती है अब उनको ऐसी देखर कमांडर दुबारा से उन्हें डांटा है कहता है कि यह सब तुम दोनों की वज़े से हुआ है अगर उस दिन तुम दोनों साथ में ना होती तो तुम ही पता चल जाता कि समान वाले कमरी कर दर्वाजा खूला हुआ है और हमें यह सब ना देखना पड़ता तो इसलिए चिपकना बंद करो और दूर रहो एक दूसरे से क्योंकि तुम दोनों की गलती की वज़े से हम सब मरने वाले थे वो पर डॉक्टर की दोस्त को कहता है कि तुम तो सबसे पहले काम करो तुम जाओ सीनियर के पास अपने जाश करवाने कि आखित तूम इतने जसबाते क्यों हो रही है वो डॉक्टर को फिर बताता है कि लाक कोशिश के बाद भी जानकारी नहीं मिल रही पता नहीं जानकारियां कहां चली गये है सेनियर डॉक्टरों की दोस्की जाज कर रहा होता है मगर उसे कोई भी गड़बड़ी नहीं मिलती वो फिर सेनियर से पूछती है कि आजगर आपको कुछ अजीब मैसूस हो रहा है अब हाला की सेनियर को अजीब मैसूस हो तो रहा है मगर इसकी बवाजूद भी वो ना में जवाब देता है इधर आइरिस ट्रेविस की फ्रेंच में बोली गई बात की जाज कर रही है जिसकी बाद वो दिवार पर बनी तस्वीरों और पेंटिंग्स पर लाइट मार के देखती है जहां उसे छुपा हुआ मैसे समझ जा जाता है वो पुराने जनकारियों को भी देखती है अब कमांडर उसकी पास आता है ये पूछने के लिए कि अभी ते तुम्हें क्या जनकारे मिली है जिस पर आरिस बताती है कि एट्रोमिटोस तब भी खत्रे में नहीं था हमारे आने से पहले ट्रेविस एट्रोमिटोस को सबसे बड़े सयारे पर ले गया था जो काफी कतर नाक था क्योंकि ऐसा करना उसकी मजबूरी थी और वो केमिकल बॉक्स जिसे हम डूरनी आए हैं उसे लेकर भी एट्रोमिटोस की लोगों की बीच में बेहस हो गई थी इसलिए मुझे लगता है कि कमपनी के मेनेजर ने हमें केमिकल बॉक्स के बारे में जो भी बताया है वो सच है ही नहीं पर नहीं बल्कि मेरे पीचे रखी पाने की फिल्टर मेशीन परतानी थी फैर जो भी है मैं इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि जो भी केमिकल है बहुत खतरनाक है और पानी से इसका कोई तालूक है जो हम जैसी लोगों और इंसानों के लिए खत्रा है जिस पर कमांडर कहत है कि या तो इन सक पर कोई सबूत लेकर आओ या पर ट्रैविस का मुझ खुलवा कर उसे जानकारे लो वो पर दुबारा से ट्रैविस के पास जाती है और कहती है कि मुझे सब बता दो इस पर तुबारा से वो किताबों की बातें करने लगता है और ये भी कि उस केमिकल था तो सीनियर बातें बोल रहा था अब डॉक्टर कमांडर को बताता है कि अगर केमिकल बॉक्स को स्पेस में छोड़ा होगा तो बड़े प्लैनिट की जमीन पर जाके गीर गिया होगा मगर टोटा भी नहीं होगा क्योंकि उस बॉक्स को तोड़ना बहुत ही मश्किल होग पिर आरिस्ट ट्रैविस की पास आगर पूछती है कि जल्दी बता दो केमिकल बॉक्स कहा है वरना सीनियर तुमें बहुत बुरी तरह से मारेगा और लहु डुहान कर देगा अब पहले तो वो कोई जवाब नहीं दीता देखता है कि सीनियर रोबोट की हाथ को नुक्सान और पिर जैसी वो रोबोट की सर को जटका देकर उसे तोड़ने ही वाला था तो तब ट्रैविस बोलता है कि रुको मैं बताता हूँ गैमिकल बॉक्स के बारे में मैं तुम्हें उस बॉक्स के बारे में सारे जनकारी दोगा मगर तो मुझे पहले मेरी इस रोबोट को ठीक करने दो, हidence डॉक्टर दूबाराँ सी अपनी डूसी मीटी मीटी बातें करके उसकी गले से लख जाता है, उसकी दोस्त भी बातर बातर में आ जाती है इसलिए रोकते भी नहीं, ये देकर कमांडर को इतना गुसा आता है कि वह जाकर डॉक्टर को पीट नहीं लगता है, मगर परे सीनिर उनकी लड़ाई छुड़वा कर वो जनकारी बताता है जो ट्रैविस से मिली थी। जनकारी की मदद सी वो उस जगा की बारे में पता लगवा लेती हैं जहां वो बॉक्स है। मगर जिब भी उस जगा को चेक करती हैं तो इन्हीं वहां कुछ भी नहीं मिलता। कमा पर बीजा था। मैंने ही एट्रोमेटोस और इस रोबुट की यादों को मिटाया था। मगर आखिर में मैं कुछ को नहीं गदम कर पाया। असल में यहां काफी बड़ी गड़बड़ी हो गई थी। जिस वज़से एट्रोमेटोस में यह सब हुआ। मैं क्योंगे उस गड केमिकल भी अंदर आ गया और पानी में मिक्स हो गया। जिस वज़से यहां का सारा पानी खतरनाक जहरीला जान लेवा हो गया। और यही वज़़ए कि इतनी तीजी सी लोग मारे गए। हाला कि मैंने इस बारे में जमीन पर मेंसज भी बीज़ा था। यानि कि केमिकल की व आगे वो बताता है कि हमानी लोग दो ग्रूप्स में बढ़ गये थे। अब वो लोग जो जान गये थे कि यह केमिकल कितना खतरनाक है इसे जमीन पर नहीं ले जाना उन्हें में मेनेजर के साथियों ने मार दिया। और सिर्फ मैं जिन्दा इसलिए बच गया क्योंकि मैं क इसलिए मानना चाहती हैं ताकि इनसान के कोंसे जीसी इनसान को पहले जैसा ठीक हो सके यह सारी बाते सुनकर जैसी आईरिस वहां से जाती है तो ट्रेविस अपने रोबोट को ठीक हैनी में लग जाता है अब डॉक्टर की दोस्त के पास मेनेजर का मेसिज आता है जो कहता ह कि यह मेरा आखरी मेसिज है आगी वो कहता है कि मुझे पता चल रहा है कि तुम लोग अजीबो गरीब सा मेसूस करे रहे हूं क्योंकि तुम्हारे डियने अब बदल रहे हैं जिने ठीक भी नहीं किया जा सकता और हां ट्रेविस ने मिलकुर ठीक बताया है कि इनसानों को मा लेते हैं क्योंकि वो भी तो एक इनसान ही है ना मगर एक मुसीबत है ऐसा करने से ट्रेविस ही मारा जाएगा यह सुनकर आइरेस कहती है कि कुछ भी करने से पहले हमें कमांडर और डोक्टर के वापिस आने के इंतसार करना चाहिए जो नीचे गई है केमिकल बॉक्स को कर लेंगे क्योंकि एक इनसान के जान बचाने के लिए वो पाश नहीं मर सकती है इसलिए सेनियर ट्रेविस का खूर लेने के लिए चला जाता है अब तभी उन्हें ट्रेविस की बताई बास से बता चलता है कि एट्रोमिटोस पर बाद में जितने में लोग मारे गे थे उन तबी ने कोई आवास सुनाई देती है, इसे डोक्टर चेक करने जाता है, मगर जब वापिस आता है, तो ये दिकर काफी हरान और दुखी हो जाता है, कि उसकी प्यारी दोस्त को उस रोबोट ने मार दिया है, अब इस बास से उसे इतना गुसा आ गया था कि आरिस की मना करने कि बवाजूत भी वो अकेला ही, रोबोट को ढूरने के लिए चला जाता है, वो फिर उसे समान वाले कमरे में मिल पी जाती है, मगर जहां वो पहने मासूम सी थी, चुपचाप सी थी, अब वो इतनी तेस हो गई थी, कि काफी कतर नाक लड़ने लगती है, हलांकि डॉक्ट यहां आती है, तो वो समझती है कि आरिस भी होश पड़ी है, इसी ने उसके पास है गुसरती है, मगर असल में तो यह बस इसे पसाने का जिवाल था, कमांडर ने तो दुर असल ट्रैविस को पकड़ा हुआ था, ताकि वो रोबोट को कंट्रोल कर सके, जिसकी बाद कमांड है कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, अब तब ही इदर आरिस अपना फैसला बदल लीती है, वो ट्रैविस की बज़ाए कमांडर को ही मार डालती है, आरिस भी बताती है कि 98 फिसद जैसी लोगों में एक गड़बड़ी आई है, बचे हुए 2 फिसद लोगों में मैं भी इसलिए वो सपरे में ट्रैविस से पुछती है, जिस पर वो बताता है कि असल में वो रोबर्ट चाहती थी, कि वो और मैं एक जैसी होकर एक दुसरे के करीब आ सके, इसलिए उसने को नहीं अपने अंदर बदलाओ किये थी, मगर मैं यह यह नहीं जानता था, कि वो इतने यह रुक कर अपने जया लेना चाहती है, खुद को खत्म करना चाहती है, वो खहती है कि मैं इसी लाइक हूँ, क्योंकि एक बर बच्पन में गुस्से की वज़सी मैंने किसी को मार दिया था, अब जैसी ट्रैविस यहां से दूर जाता है, वो इस स्पेशिप को बड़े प आत्म करती है.